नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं महिमा और मेरे साथ आज हम हल करेंगे कार्यपत्रक 48। यह कार्यपत्रक 23 October 2020 के लिए है। आज हम hindi विषय में वाच्य परिवर्तन पढ़ने जा रहे हैं। हमने पहले पढ़ा था कि वाच्य क्या होते हैं, वाच्य के कितने भेद होते हैं और प्रत्येक भेद के बारे में भी जाना था। आज हम जानेंगे कि वाच्य को एक वाच्य को दूसरे वाच्य में किस तरीके से परिवर्तित किया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं वाच्य परिवर्तन। बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने वाच्य और उसके भेदों के बारे में जाना था। इस कार्यपत्रक में हम वाच्य परिवर्तन करना सीखेंगे। बच्चों, जैसा आप जानते हैं कि वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। अब हम वाच्य कृतवाच्य से कर्मवाच्य में, कर्मवाच्य से कृतवाच्य में वाक्यों को बदलना सीखेंगे। कृतवाच्य से कर्मवाच्य में परिवर्तन के लिए निम्नलिखित बिंदुओं का ध्यान रखें। देखते हैं वो क्या बिंदु हैं। पहला है, पहले कर्मवाच्य की मुख्य क्रिया को सामान्य भूतकाल में बदलिए, यानी कि जो कर्मवाच्य है उसको क्या करना है, भूतकाल में बदलना है। दूसरा, उस परिवर्तित क्रिया के साथ जाना क्रिया का काल, पुरुष, वचन, लिंग। काल मतलब समय, पुरुष मतलब प्रथम पुरुष, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, वचन मतलब एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, और लिंग मतलब होता है स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग के अनुसार जो रूप हो उसे जोड़कर साधारण क्रिया को संयुक्त क्रिया में बदलिए। हमें क्या करना है, साधारण क्रिया को संयुक्त क्रिया में बदलना है। कृतवाच्य के कर्ता के साथ कोई विभक्ति लगी हो तो उसे हटाकर से अथवा के द्वारा आदि जोड़िए। यदि कर्म के साथ कोई विभक्ति लगी हो तो उसे हटा दीजिए। तो इस तरीके से क्या करना है, एक वाच्य को दूसरे वाच्य में परिवर्तित करना है। तो चलिए आगे देख लेते हैं इसके कुछ उदाहरण। आज हमसे इसके उदाहरण भी दिए गए हैं हमें, कृतवाच्य और कर्मवाच्य। कृतवाच्य में हमसे बोला गया है शेर शिकार करते हैं, और कर्मवाच्य में जब हम इसे परिवर्तित करेंगे, कर्मवाच्य जिसमें कर्म मुख्य होता है और कृतवाच्य में जो होता है वो कर्ता मुख्य होता है, तो कर्मवाच्य है शेर के द्वारा शिकार किया जाता है। ऐसे ही कृतवाच्य में अगला वाक्य है हमारा, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन चलाया था। कर्मवाच्य है महात्मा गांधी के द्वारा असहयोग आंदोलन चलाया गया था, तो यहाँ पे महात्मा गांधी के द्वारा आ जाएगा। आगे देखते हैं कृतवाच्य, दादी कहानी सुनाएंगी, और यहाँ पर कर्मवाच्य हो जाएगा दादी द्वारा कहानी सुनाई जाएगी, तो ये परिवर्तन आ जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे हमसे प्रश्न पूछा गया है, अब आप इस प्रकार निम्नलिखित कृतवाच्य को कर्मवाच्य में बदलने का अभ्यास कीजिए। यहाँ देखिए हमें कृतवाच्य दिया है और अब हमें कर्मवाच्य में स्वयं लिखना है। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न पूछा गया है, मनीषा ने सुंदर चित्र बनाए। तो उत्तर क्या हो जाएगा? मनीषा द्वारा सुंदर चित्र बनाए गए। अगला है, शिल्पकार मूर्ति गढ़ता है। फिर है, छोटे भाई ने पिताजी को पत्र लिखा। वह रात में दूध पीकर सोता है। तुम आजकल क्रिकेट नहीं खेलते। ईश्वर हमारी रक्षा करेंगे। वह हमेशा मास्क पहनता है। पिताजी ने बच्चे को डांट लगाई। तो ये हमारे आज के क्वेश्चंस हैं। आगे देख लेते हैं आगे हमसे क्या पूछा गया है। रफ़ीक ने आज बढ़िया फुटबॉल खेला था। वह आज बाजार नहीं जाएगा। तो ये हमसे 10 वाक्य बोले गए हैं और हमें इसके अब लिखने हैं उत्तर। साथ ही हमें एक छोटा सा मैसेज दिया गया है कोविड के संदर्भ में। कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार संबंधी CAB संदेश, 2 गज अथवा 6 फीट की शारीरिक दूरी का पालन करें। यानी कि आप कहीं भी बाहर जाएं तो सभी लोगों से 2 गज की दूरी बनाकर रखें और अपनी रक्षा करें, अपनी सुरक्षा करें, क्योंकि यदि आप सुरक्षित रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, आपका परिवार स्वस्थ रहेगा, तो आप आगे भविष्य में बहुत कुछ कर पाएंगे। तो स्वस्थ रहना अति आवश्यक है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और कोरोना से रिलेटेड नियम जो बनाए गए हैं उन नियमों का पालन करें, स्वयं को स्वस्थ रखें और अपने परिवार को भी स्वस्थ रखें। चलिए शुरू करते हैं इनके उत्तर। तो चलिए देख लेते हैं कृतवाच्य का कर्मवाच्य में परिवर्तन। आज का पहला वाक्य है, ये मैंने सिर्फ इसमें उत्तर उत्तर लिखा है। कर्मवाच्य, मनीषा द्वारा सुंदर चित्र बनाए, मनीषा द्वारा सुंदर चित्र बनाए गए। नंबर 2, शिल्पकार द्वारा मूर्ति गढ़ी जाती है। तीसरा, छोटे भाई द्वारा पिताजी को पत्र लिखा गया। चौथा, उसके द्वारा रात में दूध पिया जाता है। पांचवा, तुम्हारे द्वारा आजकल क्रिकेट खेला नहीं जाता। छठा, ईश्वर द्वारा हमारी रक्षा होगी। सातवां, उसके द्वारा हमेशा मास्क पहना जाता है। आठवां, पिताजी द्वारा बच्चों को डांट लगाई गई। नौवां, रफ़ीक द्वारा आज बढ़िया फुटबॉल खेला गया था। और अंतिम है, उसके द्वारा आज बाजार नहीं जाया जाएगा। तो ये सभी हमारे कृतवाच्य थे जिसको मैंने कर्मवाच्य में परिवर्तित कर दिया है। ये हमारे आज के सभी कृतवाच्य का आंसर है, यानी आपके क्वेश्चन का आंसर है। तो यदि आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। मैं हूं महिमा और आपसे लेती हूं विदा। जल्द मिलूंगी अगली नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। बाय बाय बच्चों, टेक केयर।